हेलो दोस्तों, इस समय आप देख रहे हैं canon तैंतीस सौ मशीन।
इस डिलीवरी यूनिट को अपनी मशीन में कैसे लगाते हैं मैं आपको भी दिखा देता हूँ, या आपको कभी निकालना है तो किस तरह आप निकाल सकते हो।
इस मशीन में मैं आपको दिखाऊंगा कि डिलीवरी यूनिट अगर आपको रिपेयर करना है तो आप किस तरह उसे निकाल सकते हैं।
ओके,
जैसे मैंने ये दिखा रहा हूँ कि ये तीन स्क्रू से लगा होता है, एक मेटल प्लेट से लगा रहता है, दूसरा उसके डाउन स्टेयर पे और तीसरा इसके राइट साइड में, और डाउन साइड में उसका एक कनेक्टर लगा रहता है। ये पहले इस कनेक्टर को निकाल लेने का और तीनों स्क्रू इसके खोल लेने का। बट इसके ख़ास चीज़ जो फिक्सिंग यूनिट का प्लेट रहता है उसे निकालने के बाद ही ये निकलता है, और अपर साइड का डिलीवरी कवर, राइट साइड में सारे कवर निकालने के बाद इजीली मूव करके उसको हम बाहर आराम से निकाल सकते हैं। ये है आपका डिलीवरी यूनिट।
हेलो दोस्तों, आज मैं आपको दिखाऊंगा कि तैंतीस सौ मशीन का डिलीवरी यूनिट कैसे असेंबल करते हैं और कभी पेपर जामिंग का इशू होता है तो क्या रीजंस हो सकते हैं, वो सारी जानकारी आपको इसमें मिलेगी। ठीक है, एग्जैक्टली ये जो है उसका डिलीवरी यूनिट है। इसमें बहुत सारे मोटर्स, गियर्स और और सारी चीज़ें लगी रहती हैं। दो रॉड लगे रहते हैं, एक स्टेपर प्लेट लगा रहता है। तो ये सारी चीज़ें कैसे असेंबल होती है या आप कैसे निकाल सकते हैं, दोनों ही चीज़ें मैं आपको दिखाऊंगा। ये इसका मेन प्लास्टिक बॉडी है जो मशीन में इस तरह स्टेबल रहती है। तो अब इसके साथ अगर चीज़ें जो लगती हैं हम उसको अटैच करने की कोशिश करेंगे, लेकिन उससे भी पहले हम देखेंगे कि जो मोटर और गियर्स लगे रहते हैं वो चीज़ों का पोजीशन और क्या रीज़न रहता है। अब ये सेंसर और ये सेंसर, ये दोनों ही बहुत इंपॉर्टेंट है। एग्जैक्टली इसका पोजीशन जो होता है ऐसा मशीन में रहता है, इस तरह इस तरह मशीन में लगा रहता है। अब बात करें जो डिलीवरी का, तो डिलीवरी का आप देखोगे तो ये रहता है सेंसर। ठीक है, ये डिलीवरी सेंसर है और ये डिलीवरी प्लेट सेंसर, मतलब जब पेपर डिलीवरी से आउट होकर डिलीवरी ट्रे पे गिरता है तो ये सेंसर कटअप होता है और डिलीवरी में इंसर्ट होते समय ये सेंसर कटअप होता है। तो इन दोनों सेंसरों में अगर कोई भी प्रॉब्लम रहती है तो हमारा क्या है, एग्जैक्टली हमारा मशीन प्रॉपर कॉपी डिलीवरी तक नहीं पहुंचाता, डिलीवरी के पहले ही या बीच में रोक देगा, या तो पेपर थो चार अंगुल पांच अंगुल पेपर बाहर गिराएगा उसके बाद रोक देगा। ठीक है, हमने इसके पूरी तरह क्लीन कर लिया है जो इस पर डस्ट रहता है। अब इसका ये मोटर है, ये मोटर इससे अटैच कर देंगे। मोटर बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि यही रिवर्स और दोनों ही कंडीशन में यही मोटर काम करता है। जब सिंगल कॉपी मारते हैं आप, क्योंकि तैंतीस सौ मशीन में जो आपने सिस्टम देखा है उसमें टू साइड के लिए भी यही मोटर इस्तेमाल होता है। तो ये कंटिन्यू प्रोसेस, अगर आप टू साइड कॉपी मारते हैं तो ये मोटर कंटिन्यू दोनों साइड मूवमेंट करता है, इसलिए ये मोटर बहुत ही प्रॉपर आपको अरेंजमेंट और इसके साथ लगे हुए गियरों को सेट करना पड़ता है। रीजन इसका ये है कि ये मोटर इसके साथ प्रॉपर घूमना चाहिए। अब ये प्रॉपर घूमे उसके लिए कई सारी चीजें करनी पड़ती है, उसको क्लीन करना पड़ता है, और अगर कुछ इसमें लगा सकते हो ऑयल ग्रीस तो ऑब्वियसली आप इससे कर देंगे। ये फिल्म ऑयल है तो मैं इसका इस्तेमाल यहाँ भी कर सकता हूँ। एक्चुअल में क्या करेगा, ये मेटल जो है आपका, ये सारे गियर मेटल पे लगे हुए हैं ना, ये गियर और मेटल के बीच अच्छा स्लिपनेस पैदा करके प्रॉपर उसको घुमाने की कोशिश करेगा, क्योंकि गियर के अंदर भी डस्ट रहता है तो थोड़ा जाम चलने लगता है। और हम मोटर के असेंबली में भी थोड़ा डाल देंगे, ठीक है। अब ये तो काम हो गया, ये सेकेंड पार्ट हो गया इसका। थर्ड पार्ट ये इसका रॉड है। ये रॉड केवल ऊपर के रोलर और प्लेट्स को पकड़ने का काम करता है और इस सेंसर को एक स्टैंड के जैसा काम करता है। ओके, ये हो गया। उसके बाद ये अपर साइड का रॉड जो रहता है ये हो गया, और इसके कुछ बुश और अदर चीजें। लेट्स अब इसको बिठाना है तो बिठाएंगे कैसे, मेन चीज हम इसी पे बात करते हैं। आप देख रहे हैं एक ऑलरेडी लगा है, तो अब इसको हम क्या करेंगे, सबसे पहले इसको इसका ये बुश इस तरह पकड़ेंगे। आप इसमें भी ये बुश लगा सकते हो, ठीक है। अगर इसमें लगाना है तो इसके इसके पोजीशन पे लगा दीजिए, एक यहाँ और एक यहाँ, ओके, यहाँ लगाओगे तो आपको ज़्यादा मेहनत नहीं करना पड़ेगा बिठाने में। एग्जैक्टली हम उसको आगे पीछे करते हैं, अप डाउन, तो उन सब चीज़ों में ये फायदेमंद रह जाता है कि भाई चलो ठीक है। बहुत ही सिंपल कंसेप्ट से इसको पकड़ेंगे और ऐसा बिठा देंगे। ये जो पॉइंट है ये सीधा रखने का और इसको सीधा रखने का, उसके बाद दोनों को अटैच करने का, जहां जहां जैसा सेटअप है वैसा लगा देने का। ठीक है, ये बैठ गया, बट एक सिस्टमेटिक बैठा है अभी प्रॉपर। और एक यूनिट बिठाना है तो उसके लिए हमें क्या चाहिए, ये रॉड काम करेगा। ठीक है, अब इस रॉड की असेंबली के लिए हमको ये बुश चाहिए। हमने ये बुश ले लिया, बुश इसमें लगा दिया। अब इस बुश को हमको क्या करना है, प्रॉपरली इसके साथ अटैच करना है। इसका प्रोसीजर कुछ इस तरह है। देखिए ये जो एक्स्ट्रा पार्ट निकला रहता है इसमें, ये देख रहे हैं, ये वाला हिस्सा इसके खांचे के हिसाब से बिठाना है। तो हम क्या करते हैं, इसमें प्रॉपर अटैच कर देते पहले, ये लग गया, पर इससे भी इम्पोर्टेंट इस लीवर को सेट कर देना है। अब इसके बाद ये इसका बुश दिख रहा है आपको, ये बुश दिख रहा है, इसी के साथ इसको बिठाना है। मैंने एग्जैक्टली सिर्फ ऐसे इंसर्ट कर दिया इसको। ओके, जस्ट अ सेकेंड, मैं थोड़ा स्टेबल इसको कर लूँ। उसके बाद ये देखिए मैंने वन साइड इसको स्टेबल कर दिया है, यहाँ अटैच कर दिया। ओके, अब हम वापस से इसको लगाएंगे, जो मोटर यूनिट है हमारा। इसमें एक खास स्टेप होता है, मैं वो भी दिखाऊंगा आपको। ये इससे गियर इसमें ये अब प्रॉपर बैठ गया, बट इसका ये टॉप का एक प्लेट जो है ये वाला, इसको प्रॉपर बिठाना पड़ता है। मैं आपको इधर से दिखाता हूँ। इसको थोड़ा उठा लेने का, उसके बाद इसको पुश करने का। ठीक है, जब इधर का हिस्सा और इधर का हिस्सा प्रॉपर बैठ जाएगा उसके बाद ये अपने आप ही आप यहाँ इसको सेट कर सकते हैं।
अब इसको सेट करने के बाद फटाक से इसका एक स्क्रू लगा देने का, क्योंकि ये बार बार अनस्टेबल होने की कोशिश करता है। थोड़ा भी आप मूवमेंट दोगे तो हट जाएगा। इससे आपको दो फायदे होने वाले हैं, पहला तो एक अरेंजमेंट में रहेगा और दूसरी बात वो हटेगा नहीं। अब इसके कुछ स्क्रूज लगाने हैं, पर स्क्रू भी लगाते समय बहुत ध्यान देने का, ठीक है। जब आप स्क्रू लगा रहे हो ना तो इसके चारों खांचे, एक, ये दूसरा, ये तीसरा और ये चौथा, ये चारों खांचे प्रॉपर एक सही डिस्टेंस पे इस पे लॉक होने चाहिए। अगर नहीं होंगे तो फिर वो प्रॉब्लम देगा आपको। हाँ, उससे क्या होगा, कभी कभी हम ये ठीक से नहीं बिठाते तो भी पेपर जामिंग का इशू आता है। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, इसके ठीक से इसको पकड़ लिया हम लोगों ने, कैसे स्क्रू लगाना है, कैसे सेटअप करना है, उसको जोर से पकड़ लेने का, उसके बाद इसके स्क्रू लगा देने का। पूरा टाइट नहीं करने का, पहले थोड़ा थोड़ा लगा देने का चारों स्क्रू। जब चारों स्क्रू लगा दोगे आप तो उसके बाद एक सही असेंबली के साथ उसको सेट करके टाइट करने का। और दूसरी बात, अगर आपका ये पार्ट प्लास्टिक का जूना रहता है तो ये स्क्रू लगाने में बहुत प्रॉब्लम होता है, इसलिए बहुत ही आराम से इसका सही डिस्टेंस में इसका प्रॉपर, थोड़ा भी गलती नहीं हो, क्योंकि थोड़ा भी आप प्रेशर दोगे तो ये टूट जाता है और टूटने के बाद बहुत मगजमारी आती है। यह मैंने चारों स्क्रू लगा दिए हैं, लेकिन अब इसको प्रॉपर बिठाना है कि भाई हाँ इधर से सेट करके बिठाने का इसको, क्योंकि यहाँ के खांचे में जो रहता है वो एक ट्रिप की तरह बैठता है, ठीक है। एक बार इसको प्रॉपर आपने पकड़ लिया, उसके बाद इसको आराम से टाइट कर देने का। ऐसे भी डिस्टेंस से आप समझ सकते हो कि मैं प्रॉपर बिठा रहा हूँ कि नहीं।
ये आपने स्क्रू लगा दिया, उसके बाद ये यूनिट रेडी। बहुत ही सिंपल कंसेप्ट पे है, बस मेन चीज इसके सेंसर्स रहते हैं और मोटर है। सेंसर, मोटर, सेंसर के अटैच जो गियर्स हैं, अगर उनमें प्रॉब्लम होती है तो पेपर जामिंग होता है, आपका सेंसर गंदा है तो जामिंग होता है, और इसमें कोई दूसरा इशू नहीं आता, ठीक है। बट हाँ, एक चीज इसका कुछ इम्पोर्टेंट हिस्से हैं वो आपके लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट रहते हैं। इसका ये लीवर क्लीनिंग करते समय कभी इस पर ज़्यादा प्रेशर नहीं देने का, नहीं तो ये इधर से निकल जाता है। और फिर क्या होगा, अगर आप नए यूजर्स हो तो आपको समझ में नहीं आएगा मैंने क्या कर दिया और क्या हो गया है, और बार बार पेपर अटकने लगेगा, ठीक है। ये हो गया आपका delivery unit. अब इसको अगर खोलना है तो आप प्रॉपर इसे नीचे रखिए, ठीक है। पहला तो इसको बाद में भी खोलोगे तब भी चलेगा, ठीक है, ये वाला इसको। अब इसके बाद एक दो तीन चार, ये चार स्क्रू खोलने का ये यूनिट बाहर हो जाएगा मेटल वाला। और ये प्रॉपरली ये भी खोल देंगे तो इसको थोड़ा अप करके इसको खींचने का। ये बाहर होने के बाद आपको जो करना है, क्लीनिंग करना है, ऑयलिंग करना है, आप कर दीजिए, ठीक है। अब ये यूनिट रेडी है मशीन में लगने के लिए। इसमें स्पेस देख रहे हैं आप, थोड़ा मेटल और प्लास्टिक के बीच में आपको हल्का स्पेस दिखेगा। एग्जैक्टली ये है, ये मेड इन इंडिया प्लास्टिक है। ये जो आप कवर देख रहे हो ये इंडियन है। अगर ये ओरिजिनल रहता है तो इसमें स्पेसेस नहीं रहते हैं, प्रॉपर एकदम कवर करके लेता है। ओके, बस हमको इतना स्टेबल देखना है कि हमारे दोनों रोलर जो हैं वो प्रॉपर चलने चाहिए बस। <laughs> ठीक है। और कुछ आपको कभी समस्या हो तो आप इसके बारे में और डिटेल में बात कर सकते हैं। कोई भी ऐसा कुछ भी इशू आ रहा है सर, ऐसा वैसा जो भी, आप बेफिक्र होकर बात कीजिए, ठीक है। चलो, गुड लक।